हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हो। हमेशा मैक्सिमम स्टूडेंट्स की जो मेरे पास क्वेरी आती है वही आती है कि सर Maths में मेरी calculation Speed बहुत कम है, बचपन में मेरे पास मैथ्स नहीं रहा तो क्वेश्चन को सोल्व करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो मुझे क्या करना चाहिए। ठीक है, मैक्सिमम लोगों की क्वेरी यही रहती है। मैं मॉक टेस्ट देता हूँ, CGL मेंस का मॉक टेस्ट दे रहा हूँ तो उसमें पच्चीस साठ ही क्वेश्चन कर पा रहा हूँ दो सौ में से। ठीक है, मार्क्स ही नहीं आ पा रहे, इस वजह से नहीं आ पा रहे क्योंकि क्वेश्चन ही नहीं सारे कंप्लीट हो रहे, बेसिक कैलकुलेशन आती है उसमें फंस जाता हूँ, नहीं पता चलता क्या करूँ। ठीक है, तो आपके ये सारे डाउट्स हैं और कैलकुलेशन को कैसे इंप्रूव करना है, क्या क्या बेसिक चीज़ें आपको स्टार्टिंग से पता होनी चाहिए, किस तरह से आपको कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करनी है जिससे कि आप एग्जाम में अच्छा कर पाओ, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो पूरी वीडियो तक एंड तक देखो, मैक्सिमम चीज़ें आपको क्लियर होंगी और उम्मीद करता हूँ आपको कुछ फायदा भी मिलेगा इस तरीके से। ठीक है, तो अगर हम बात करें कैलकुलेशन आप जब एग्जाम में करोगे तो दो तरह की कैलकुलेशन होंगी आपके एग्जाम में। ठीक है, हम जनरली मल्टीप्लिकेशन डिवीजन इन पे फोकस करते हैं, लेकिन दो चीजें हैं जो आपका मैथ्स के पेपर को टाइमली अटेम्प्ट करने में मदद करेगी। ठीक है, सबसे पहली होगी हमारी बेसिक कैलकुलेशन। ठीक है, उसमें क्या हो सकता है, तो डायरेक्ट हो गया कैलकुलेशन का पार्ट। मान लो आपको सिंपल दे दिया कि वन फिफ्टी थ्री इंटू में नाइनटीन, फाइनली सोल्व करके आपको ये वाला प्रोडक्ट आया, आपको इसका आंसर बताना है, तो आपको नाइनटीन का टेबल तो एटलीस्ट याद होना चाहिए, तभी आप कर पाओगे, वरना लंबा खींचोगे, फिर नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन करोगे। अगर आप ऐसे करने लग गए इसे one fifty three into one nine और फिर नौ से मल्टीप्लाई कर रहे हो, पहले वन फिफ्टी थ्री को फिर वन से मल्टीप्लाई करके सोल्व कर रहे हो, तो वो तो बहुत लंबा तरीका हो जाएगा। ऐसे अगर एग्जाम में करोगे तो ऑब्वियसली आपका पेपर छूटेगा। तो बेसिक कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। जैसे मैंने कहा नाइनटीन का टेबल हो गया, ये आपको पता होना चाहिए, जो बेसिक टेबल्स हम याद करके जाते हैं। ब्रेक करना आना चाहिए। कई बार क्या हो जाता है, मान लो मेरे पास आ गया वन फिफ्टी थ्री इंटू में फिफ्टी सेवन, ठीक है, अब फिफ्टी सेवन का टेबल तो नहीं पता, तो हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए वैदिक मैथ्स के तरीके होते हैं जो हम यूज करते हैं कैलकुलेशन को करने के लिए। वरना हम क्या कर सकते हैं, फिफ्टी सेवन को दो पार्ट में ब्रेक कर लेते हैं। मैं इसे कह सकता हूँ तीन इंटू नाइनटीन, तो तीन को इसमें पहले मल्टीप्लाई कर दूंगा, वो ज्यादा आसान हो जाएगा। ये मेरे पास हो जाएगा फोर फिफ्टी नाइन, उसे फिर नाइनटीन का टेबल पता है, मल्टीप्लाई करके मैं आंसर निकाल लूंगा। तो धीरे धीरे ये बेसिक कैलकुलेशन जो आपको आनी चाहिए। कई बार क्या होता है, हम सब्ट्रैक्शन की प्रैक्टिस नहीं करते एग्जामिनेशन में, हमसे सिंपल क्वेश्चन दे देगा one eight nine three, solve करके फाइनल रिजल्ट आएगा मेरे पास ये divided by nine ninety eight. अब इसे सोल्व करके बताना है कि वैल्यू क्या होगी, तो हमें सोचना पड़ रहा है अगर इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, तो दिक्कत है, तो हमें मेहनत करनी है। ये बेसिक कैलकुलेशन की प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। आप देखोगे, दिमाग लगाओगे तो आप कहोगे सर ये हजार से कितना है, दो कम है, तो ये वहां पे मेरे पास एट नाइनटी थ्री था, इसमें दो जोड़ दो तो एट नाइनटी फाइव मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, डायरेक्ट हो गया, मैंने डिजिट बाय डिजिट नहीं करा। लेकिन अगर वैल्यू आ जाती है मेरे पास यहाँ पे से seven eighty nine minus one two nine three, ऐसी कुछ वैल्यू हो जाए, वन टू थ्री नाइन सेवन कर दो, तो इसमें फिर दिमाग लगाना पड़ेगा, बेसिक से कैलकुलेशन करना पड़ेगा, तो इसकी भी हैबिट हमें होनी चाहिए। तो मैं ये बेसिक कैलकुलेशन की बात कर रहा हूँ कि डायरेक्ट कैलकुलेशन कई बार आ रही है तो उसमें हमें बेसिक प्रैक्टिस ही करनी पड़ेगी, there is no other alternative. ठीक है, फिर हमारे पास कई बार अप्रोक्सीमेशन से भी क्वेश्चन करने आ जाते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ, आपको बताना है वन वन टू कितना प्रतिशत है किसका, वन टू थ्री जीरो का। एक सिंपल क्वेश्चन है कि वन टू थ्री जीरो का वन वन टू कितना प्रतिशत है।
ठीक है, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, तो आप कहोगे सर मुझे क्या करना पड़ेगा, one one two divided by one two three zero into में हंड्रेड करना पड़ेगा। अब उसके लिए क्या कर सकते हो, या तो आप जीरो से जीरो काट दो, यहाँ पे वन ट्वेंटी थ्री बचेगा मेरे पास, यहाँ पे आ जाएगा one one two zero divided by one twenty three. आप देखोगे ये आगे किसी से कटेगा तो है नहीं, तो पूरा ही सोल्व करना पड़ेगा। अब इसके लिए आप मल्टीपल तरीके यूज कर सकते हो। अब मैं एक ही स्टेप पे गया तो मैं एक एक करके सोल्व करूंगा, मैं देखूंगा कितने टाइम्स जाएगा, लगभग नाइन टाइम्स जाएगा, फिर कुछ आएगा वैल्यू, ऐसा कुछ जाएगा। वरना मैं क्या सोच सकता हूँ, देखो अप्रोक्सीमेशन अगर करना ही है तो मुझे बताना है वन वन टू क्या होगा, वन टू थ्री जीरो का कितने प्रतिशत होगा। तो आप कह सकते हो सर एक परसेंट तो मेरे पास ट्वेल्व पॉइंट थ्री होगा। इसका अगर मैं बात करूं, या एक परसेंट की जगह आप सीधा दस परसेंट देखोगे, दस परसेंट तो इसका वन ट्वेंटी थ्री होगा। क्या ये वैल्यू मेरे पास वन ट्वेंटी थ्री से छोटी है? बिल्कुल छोटी है। अच्छा, अगर आप इसका एक परसेंट निकालोगे तो मेरे पास क्या होगा, ट्वेल्व पॉइंट थ्री होगा। अगर मैं इसका एक परसेंट कम कर देता हूँ तो लगभग वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, ये वाली आ जाएगी one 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 point seven, और ये वन वन टू दे रखा है, तो एक परसेंट कम करा है ना, दस में से एक घटाया तो लगभग नौ परसेंट समथिंग कुछ वैल्यू जाएगी मेरी अप्रोक्सीमेटली। तो आप ऐसे आइडिया भी लगा सकते हो अप्रोक्सीमेशन मेथड यूज करके, और और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, तो ये आप जब पढ़ोगे तो वो सारी चीजें क्लियर होती रहती हैं। तो डिपेंड करता है क्वेश्चन की डिमांड क्या है, आपको क्या यूज करना है। तो डायरेक्ट मेथड कई बार बेसिक कैलकुलेशन से करना पड़ेगा, कई बार अप्रोक्सीमेशन करना पड़ेगा, वो भी आना चाहिए। और उसके साथ साथ कई बार क्या होता है, ट्रिक्स की हम यूज कर लेते हैं। जैसे क्वेश्चन में दे रखा है, आप यूनिट डिजिट का यूज करके अपना आंसर निकाल लेते हो। तो अगर चारों ऑप्शन की यूनिट डिजिट डिफरेंट है, या दो या तीन ऑप्शन की भी यूनिट डिजिट डिफरेंट है, लास्ट टू डिजिट निकाल लेते हो, लास्ट थ्री डिजिट निकाल लेते हो, उनसे चेक कर लेते हो। अगर बड़ा क्वेश्चन है, मेरे पास चार इतने बड़े बड़े क्वेश्चन में आंसर दे रखा है और यहाँ पे मेरे पास है वन एट्टी थ्री इंटू में वन फोर्टी सेवन, ऐसा कुछ रिजल्ट बन गया मेरे पास। तो आप क्या करोगे, लास्ट डिजिट से चेक कर लोगे चार ऑप्शन की, लास्ट डिजिट दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, फिर लास्ट टू डिजिट से चेक कर लोगे तो मैक्सिमम ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं। तो ये चीजें हम कर लेते हैं। डिजिटल सम का कंसेप्ट होता है, वो हम यूज कर लेते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। कई बार हम मल्टीपल्स चेक कर लेते हैं। जैसे हमने ये देखा कि हमारे पास ये है one eighty three into one forty three into sixteen, तो मैं कहूंगा सिक्सटीन है ना, सिक्सटीन क्या है, सिक्सटीन का डिविजिबिलिटी रूल आपको पता है कि लास्ट की चार डिजिट मेरी सिक्सटीन से कटेगी, और सिक्सटीन से कोई वैल्यू कट रही है तो वो सोलह से भी कटेगी, वो आठ से भी कटेगी, वो चार से भी कटेगी और दो से भी कटेगी। आपको इन सबके डिविजिबिलिटी रूल पता है, तो चार ऑप्शन में चेक कर लो कौन सा ऑप्शन इससे डिविजिबल आप कर लोगे। तो ये बेसिक बेसिक चीजें हैं जो विद टाइम आप सीखते चले जाते हो कैलकुलेशन में, इनसे मदद मिल जाती है ऑप्शन एलिमिनेशन में, एग्जामिनेशन में, राइट। तो ये तो <clears throat> ये तो हो गया बेसिक कैलकुलेशन का पार्ट कि किस तरह की आ सकती है। अब इसके लिए प्री रिक्विसाइट क्या है कि क्या क्या चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी, क्या क्या पहले से तैयार रखें अपने आप को, किस तरह से प्रैक्टिस करें, वो चीजें मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। और साथ ही साथ अब एक दूसरी चीज होती है जो काफी लोग इग्नोर कर जाते हैं, क्वेश्चन बेस्ड कैलकुलेशन, ठीक है, लॉजिक। अगर मान लो आपके SSC exams की मैं तैयारी करा रहा हूं या परसेंटेज चैप्टर आप पढ़ रहे हो, परसेंटेज चैप्टर में जो SSC एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं कहता हूँ अप्रोक्सीमेटली चलो हमारे पास तीस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ठीक है। आपने क्या करे, आपने पंद्रह टाइप पढ़े, पंद्रह टाइप आपने नहीं पढ़े। आपको लग रहा है आपने पूरा चैप्टर पढ़ लिया, लेकिन आपने सारी चीजें कंप्लीट नहीं करी अपनी। तो होगा क्या, जब इन पंद्रह टाइप पे क्वेश्चन आएगा तो क्वेश्चन देखते ही आप पहचान जाओगे एग्जाम में, हाँ यार ये तो पढ़ रखा है, इसे तो आपको दिमाग में स्टेप होंगे, दो या तीन स्टेप लगाऊंगा मैं अपने फाइनल आंसर पे पहुंच जाऊंगा। लेकिन अगर क्वेश्चन उस टाइप से आ गया जो आपने पहले नहीं पढ़ रखा, तो आपको क्वेश्चन पढ़ने के बाद सोचना पड़ेगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। अब जो सोचने में टाइम लगाओगे ना वो आपको ध्यान नहीं रहेगा, आपको बस कैलकुलेशन का याद रहेगा कि कैलकुलेशन नहीं कर पाया। अगर आपको वो टाइप पहले से पता होगा, आपने पढ़ रखा होगा, तो आपके दिमाग में स्टेप्स होंगे, हाँ ये ये करूंगा मैं, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, तो उस क्वेश्चन को आप कम टाइम में सोल्व कर पाओगे। जैसे होता है हमारे पास कोई नया क्वेश्चन आया, न्यू क्वेश्चन हमेशा टाइम लगेगा, वो आपके लिए भी और टीचर के लिए भी है कि नया क्वेश्चन कोई भी आएगा तो हो सकता है उसमें हमें दो से तीन मिनट लग जाए, क्योंकि सोचने पहले भी कभी करा नहीं है तो इंस्टेंटली दिमाग लगा के सोचना है, ठीक है। वहीं वैसा क्वेश्चन आ जाए जो हमने पहले कर रखा है तो उसे हम जल्दी कर लेंगे, उसकी ट्रिक्स भी पता होंगी हमें। तो सबसे जरूरी क्या होता है कि आपका कैलकुलेशन अगर आपको अच्छी करनी है, एग्जाम में टाइमली पेपर को सोल्व करना है, तो टाइप सारे क्लियर होने चाहिए। एग्जाम में जो आज तक पूछे जा चुके हैं क्वेश्चन, कम से कम उनकी प्रैक्टिस इतनी अच्छी हो कि क्वेश्चन उस टाइप का आ जाए तो मुझे सोचना ना पड़े, दिमाग लगाना दिमाग लगाना ना पड़े एग्जाम में, ठीक है। जो नॉर्मल कैलकुलेशन की बात करें, जो अभी हम पीछे बात कर रहे थे लिमिटेड क्वेश्चन में, लेकिन ये तो बेसिक चीज हो गई कि अगर आपको लॉजिक क्लियर है क्वेश्चन का तभी आप क्वेश्चन को सोल्व कर पाओ। लॉजिक क्लियर है तो सिंपल से क्वेश्चन में दस मिनट भी लग जाती है कई बार। तो आप जब भी पढ़ो मैथ्स को तो पूरा पढ़ो, कंप्लीट मैथ्स आपको पढ़ना है, जिससे कि एक एक टाइप आपका क्लियर हो। एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आपने उस टाइप का पहले का रखा हो तो आप कम से कम लॉजिक क्लियर होगा। फिर कैलकुलेशन की अगर हम बात करें तो मल्टीपल ट्रिक्स होती हैं, वो आप फॉलो कर सकते हो, बेसिक कैलकुलेशन की प्रैक्टिस कर सकते हो और अप्रोक्सीमेशन वगैरह यूज कर सकते हो। अब मैं उसी चीज पर आ रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे ये चीजें इंप्रूव करनी है, या आप जब तैयारी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको क्या करना है। देखो सबसे पहले आपका टारगेट होना चाहिए कि आप एक से लेकर बीस तक के टेबल याद रखो, ठीक है, जिसमें आपका हो गया क्या कहते हैं बाईस का टेबल आपका मेंसुरेशन में काम आएगा, आपका ज्योमेट्री में काम आएगा, तो बाईस का टेबल भी याद रखना होता है, क्योंकि बाईस कहाँ यूज होता है आपको पता है, पाई पाई क्या होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो आप कोई भी एरिया वॉल्यूम वगैरह निकालोगे तो वहां बाईस से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो इसका टेबल याद रखो। एक छत्तीस का टेबल भी बहुत काम आता है, क्योंकि हमें पता है एक सर्कल में जो सेंट्रल एंगल होता है वो कितने डिग्री का, छत्तीस डिग्री का होता है। इसका छत्तीस का टेबल आपका टाइम Speed एंड डिस्टेंस में भी काम करता है, क्योंकि हमें पता है अट्ठारह किलोमीटर पर आवर किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है हमारे पास पांच मीटर पर सेकंड के। तो ऐसे मल्टीप्लाई करोगे तो छत्तीस आएगा, छत्तीस किलोमीटर पर आवर कितने मीटर पर सेकंड के होगा, तो डायरेक्टली आप कहोगे सर ये हो जाएगा मेरे पास दस मीटर पर सेकंड के। और ऐसे मेरे पास हो जाता है एग्जाम में डायरेक्टली देता है कि दो सौ सोलह किलोमीटर पर आवर किसके बराबर होगा, तो आपको वहां पे कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप कहोगे छत्तीस किलोमीटर पर आवर दस मीटर पर सेकंड के बराबर होता है, तो ये छत्तीस का कितने गुना है, छह गुना है, छत्तीस का टेबल याद है, तो आप कहोगे साठ मीटर पर सेकंड के बराबर होगा। ये छोटी छोटी चीजें जो एग्जाम में टाइम बचाएंगे आपका, ठीक है। तो ये छत्तीस का टेबल याद हो, बाईस का टेबल याद हो, एक से लेकर बीस तक के टेबल याद हो। अब सवाल ये उठता है कि सर टेबल याद कैसे करें, राइट। मैंने तो बचपन में नहीं करे थे, मेरी बचपन में मैथ्स इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, ना ही इंटरेस्ट था बहुत ज़्यादा, लेकिन अब मजबूरी वश हमें गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी है तो टेबल तो इंप्रूव करने पड़ेंगे। एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। से आपको क्या है, उन्नीस का टेबल याद नहीं है, ठीक है, तो याद कैसे करोगे? नाइनटीन वन जा नाइनटीन, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन, ऐसे तो याद नहीं हो पाएगा आप, ठीक है, अब बड़े हो गए हो, नहीं कर पाओगे ऐसे याद। इसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है प्रैक्टिस। वो कैसे करनी है, आपने क्या करना, नाइनटीन टेबल खुद तो बना ही लोगे, ऐड नाइनटीन ऐड कर करके आप कहोगे नाइनटीन टू जा थर्टी एट हो जाएगा, फिफ्टी सेवन हो जाएगा, फिर मेरे पास value seventy six, ninety five, फिर वन वन फोर, फिर one thirty three, one fifty two, one seventy one और वन नाइनटी। ये वैल्यू आपको याद आ गया, आपने ऐसे लिख लिया साइड में, ठीक है, ऐड कर करके आपने सारे टेबल बना ली। अब उसके बाद क्या होगा, मान लो आपको टेन का टेबल याद करना, तो ऐसे इसे वैल्यूज को आपने दो बार रीड करा और आपको फिर मल्टीप्लाई करके देखना है रैंडम नंबर से नाइनटीन को। मैंने एक नंबर ले लिया वन ट्वेंटी थ्री, सिंपल नंबर लिया, इसे नाइनटीन से मल्टीप्लाई करना है, बताओ क्या आएगा। अब आपने देखा नाइनटीन इंटू थ्री, आपको याद नहीं है लेकिन आप सोच रहे हो नाइनटीन थ्री तो यार फिफ्टी सेवन हो जाएगा, तो हमने कहा यहाँ पे सेवन अगर हम आगे लिख देंगे तो पांच कैरी फॉरवर्ड, नाइन टू जा कितना हो जाएगा थर्टी एट, और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो पांच कैरी फॉरवर्ड तो फोर्टी थ्री होगा, four carry forward, nine one nineteen one nineteen और फोर ट्वेंटी थ्री। अब ऐसे हमने क्या करा, जब मैं ये वन ट्वेंटी थ्री से नाइनटीन को मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, क्या तीन वैल्यूज से मैंने नाइनटीन को मल्टीप्लाई करा, ऐसे आगे जाके मेरे पास one seven eight one four eight nine की वैल्यू मल्टीप्लाई करनी पड़ जाए नाइनटीन से, तो जब मैं ये मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो आपको नाइनटीन का टेबल तो याद होगा ही, क्योंकि आपको बार बार नाइनटीन से गुना करना पड़ रहा है। नाइनटीन निम्मा करोगे तो आप एक सौ इकहत्तर पे पहुंचोगे, तो आप कहोगे एक सत्रह कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। फिर नाइनटीन इंटू एट करोगे, अब याद नहीं आ रहा नाइनटीन इंटू एट क्या होता है, तो आप थोड़ा दिमाग लगाओगे, सोचोगे, फिर टेबल पे ध्यान जाएगा, अरे नाइनटीन इंटू एट तो यहाँ पे वन फिफ्टी टू लिखा हुआ है यार, वन फिफ्टी टू है उसमें सत्रह जोड़ेंगे तो मेरे पास one sixty nine nine six carry forward हो जाएगा। तो इस तरह से आप चलते रहोगे, तो ऐसे पांच छह नंबर से मल्टीप्लाई एक बार कर लिया ना आपने किसी नंबर को, तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा टेबल, ठीक है, आपको अलग से याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, राइट। तो ऐसे थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करते रहोगे तो ये अपने आप ही टेबल आपको याद हो जाएगा जितनी आप प्रैक्टिस करोगे, जो सा टेबल आपका वीक है। और बाकी सभी वैल्यूज पे चेक करते रहा करो। जनरली फिफ्टीन के बाद के टेबल्स में दिक्कत आती है, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty two, ये टेबल याद नहीं रहते, तो इन्हें आप अलग से याद करो। पच्चीस का टेबल भी याद होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो तो मैं मानता हूँ कि आपको याद हो ही गया होगा, आराम से आसान होता है, राइट। तो इस तरह से आप टेबल्स की प्रैक्टिस करनी है, याद करने हैं, ठीक है। थोड़ा सा एफर्ट स्टार्टिंग में लगेगा, बट विद टाइम अच्छे हो जाओगे। मल्टीप्लाई की जब आप प्रैक्टिस करते हो, आप ध्यान दोगे आपकी एडिशन की प्रैक्टिस भी साथ के साथ होती रहती है, तो एडिशन में भी हेल्प करता है मल्टीप्लीकेशन की प्रैक्टिस करना। अब आगे बढ़ता हूं मैं, टेबल हो गए, उसके बाद एक से लेके चालीस तक के स्क्वायर आपको याद रखने हैं। ये बहुत क्वेश्चंस में काम आएंगे। परसेंटेज हो आपका, कोई सा भी चैप्टर आप ले लो अर्थमेटिक का, परसेंटेज हो गया उसमें बहुत काम आएंगे, रेशियो चैप्टर में भी काम आता है, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में तो बहुत ज्यादा काम आएंगे स्क्वायर्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है एक से चालीस तक। एग्जाम में डायरेक्ट वे में इनडायरेक्ट वे में क्वेश्चंस बनते हैं। स्क्वायर का काम आप अलजेब्रा पढ़ोगे, आप ये वाली फॉर्म पढ़ते हो ना, x plus one by x की वैल्यू सेवन फोर्टी थ्री दे दी, आपसे डायरेक्टली पूछ लिया x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी, तो आप कहते हो ये forty three square minus two है। अब एग्जाम में आप वहां पे जाके ज्यादा सोचोगे थोड़ी ना फोर्टी थ्री स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, आपको डायरेक्टली हिट करना चाहिए कि क्या होगा। तो एक से चालीस तक के अगर आप स्क्वायर याद कर लेते हो उसके बाद जितने भी स्क्वायर्स हैं उसकी ट्रिक्स होती है हमारे पास, जिन्हें यूज करके आप अपना आंसर बता सकते हो, ठीक है। जैसे फोर्टी थ्री का स्क्वायर है, आराम से आप बता सकते हो। आप ट्रिक अगर आपने देखी होगी स्क्वायर की तो आप देखोगे पचास से कितना कम है, सात कम है, सात का स्क्वायर कितना होता है, फोर्टी नाइन होता है, तो यहाँ पे लिख दिया। और अगर मैं बात करूँ ये पचास का स्क्वायर था तो इसका आधा पच्चीस होता है, पच्चीस में से सात घटा दोगे तो ये वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये मेरे पास आ जाएगी अट्ठारह। क्या ये काम मन मन में नहीं कर सकते? माइनस टू करूंगा तो ये मेरे पास वन एट फोर सेवन हो जाएगा, ठीक। तो ये चीजें आप चेक कर सकते हो क्या आंसर आएगा। कई बार आपको जैसे अलजेब्रा में क्वेश्चन दे देगा one upon x square plus one upon x square equal to one eight four seven, right. अब आप कैसे करोगे कि x plus one by x की वैल्यू पूछ ले तो कैसे करोगे? अब आपको आपको पता है यहाँ पे प्लस टू करना पड़ेगा, फिर स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। प्लस टू कर भी दिया आपने तो आप कहोगे x plus one by x का होल स्क्वायर मेरे पास कितना हो जाएगा, इसमें प्लस दो जोड़ दूंगा, इधर भी दो जोड़ रहा हूँ, तो ये तो इसका फॉर्मूला बन गया, ये मेरे पास वन एट फोर नाइन बना। अब ये वन एट फोर नाइन को देख के आपको पता होना चाहिए फोर्टी थ्री का स्क्वायर है, तो उसके लिए जो बेसिक चीजें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको स्क्वायर की ट्रिक याद है तो फोर्टी नाइन देख के आप पहचान जाओगे कि आप लास्ट में सेवन रहा होगा और पच्चीस से सात कम है, तो यहाँ पे मेरे पास तिरालीस का स्क्वायर रहा होगा, ठीक है। ये ट्रिक्स में आप जो स्क्वायर की ट्रिक्स सीखते हो उसमें ये चीजें कवर होती हैं। तो एक से लेकर चालीस तक का स्क्वायर याद करो, बाकी स्क्वायर की ट्रिक्स से जो आप यूट्यूब पे सर्च करोगे बहुत सारे मेंटर्स की मिल जाएगी, मेरी वीडियो भी मिल जाएगी और टीचर्स भी। स्क्वायर्स बहुत ज्यादा जरूरी है, तो इनकी ट्रिक्स के साथ आप सारे स्क्वायर्स याद रखोगे, कोई भी वैल्यू आ जाए हम उसका स्क्वायर कैसे करें, ठीक है। एक सौ दो का स्क्वायर करना आसान तरीके से कैसे होगा, एक सौ छह का स्क्वायर कैसे करेंगे कम टाइम में, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। अगर हम बात करें क्यूब की तो मैं रिकमेंड करता हूँ आप एक से लेकर तेईस तक के अपने क्यूब याद रखो, ठीक है। जनरली एक से लेकर दस तक ही रिकमेंडेड होते हैं, लेकिन कई बार क्वेश्चन फंस जाते हैं जहाँ पे बड़े नंबर का क्यूब आ जाता है, जैसे सिक्सटीन का क्यूब कई बार आ जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका फोर जीरो नाइन सिक्स, तो ये वाली वैल्यू कई बार काम पड़ जाता है इसका निकालने का, ठीक है। तो क्यूब आप एक से लेकर तेईस तक करोगे किसी ना किसी क्वेश्चन में काम आ जाएगा, कंपाउंड टेस्ट में काम आ जाएगा, या फिर बेसिक नंबर सिस्टम के क्वेश्चन में जरूरत पड़ जाएगी इसकी। तो एक से लेकर तेईस तक के क्यूब होने चाहिए। पावर फोर की बात करूं तो दो से लेकर सात तक की पावर फोर याद कर लेना, इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इनका काम आपका कहाँ पड़ेगा, बेसिक कई बार रिमाइंडर कंसेप्ट के क्वेश्चंस होते हैं उनमें काम पड़ जाता है, ठीक है, सेवन की पावर फोर का। वरना जैसे मान लो आपको सेवन की पावर फोर निकालनी है तो आप सेवन का स्क्वायर पता है आपको फोर्टी नाइन होता है, forty nine into forty nine करना है आपको सेवन की पावर फोर के लिए, तो आप यहाँ पे भी लॉजिक लगा सकते हो कि सर फोर्टी नाइन का स्क्वायर तो मैं ऑलरेडी याद कर चुका हूँ, अगर फोर्टी नाइन का स्क्वायर पता है तो आप कहोगे सर ये टू फोर जीरो वन होगा, अगर ट्रिक पड़ी है पता है आपको तो आप इसका कर लोगे तो भी चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो स्क्वायर की ट्रिक की वीडियो इंपॉर्टेंट होती है, बाकी बेसिक चीज़ें आपको ये पता होनी चाहिए। ये जो मैं कह रहा हूँ ये याद रखें तो बहुत अच्छा होगा, एग्जाम में फायदा हो जाएगा, ठीक है।
<coughs> कहीं ना कहीं इनसे क्वेश्चंस बनते हैं। अब यही मैंने आपके आसान करने के लिए जैसे स्क्वायर्स दे दी, एक से लेकर पचास तक, आप इसे रीड करो स्क्रीनशॉट लेके और इन्हें धीरे धीरे याद करने की कोशिश करो, ठीक है। उसके बाद स्क्वायर की ट्रिक की वीडियो यूट्यूब पर सर्च करोगे आपको मेरी भी मिलेगी, बता अदर एजुकेटर्स की भी, किसी की भी मिल जाएगी अच्छे एजुकेटर की, आप उनसे कवर कर लो। क्यों मैंने यहाँ पे एक से लेकर पच्चीस तक रखे हुए, एक से लेकर तेईस तक मैंने याद करने को कहा। इन्हें याद करना कहीं ना कहीं आपको दिखेगा जब क्वेश्चंस कर रहे होगे एग्जाम में या प्रैक्टिस कर रहे होगे या बेसिक चीजें पढ़ रहे होगे तो इनका काम आएगा, ठीक है। मैंने पावर फोर का जो आपको बताया वो यहाँ पे मैंने लिखी हुई है आप लोगों के लिए। एक होता है पाइथागोरन ट्रिपलेट्स, ठीक है। पाइथागोरन ट्रिपलेट्स क्या होते हैं, अगर मैं बात करता हूँ, मेरे पास एक ट्राइंगल है जिसमें एक एंगल क्या हो नाइन्टी डिग्री का। तो पाइथागोरस ने एक थ्योरम दी थी, उन्होंने कहा था अगर ये वाली साइड ए है, ये वाली साइड बी है और ये साइड को अगर मैं हाइपोटेनियस कहता हूँ ये सी है, तो सी स्क्वायर मेरा बराबर होता है B square plus A square के। तो इन्हें ही हम पाइथागोरन ट्रिपलेट्स के नाम से जानते हैं। मतलब मैंने कहा जैसे यहाँ पे पहला पाइथागोरन ट्रिपलेट है तीन चार पाँच, तो पहली साइड अगर तीन होगी, मान लो ए की वैल्यू तीन होगी, तो बी की वैल्यू क्या होगी चार। तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर करूंगा तो मुझे पता होना चाहिए सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये हो जाएगा पांच के बराबर, ठीक है। तो ये ट्रिपलेट बनेंगे, three square plus four square five square के बराबर होता है। इस पे बेस्ड अलजेब्रा में भी कई बार क्वेश्चंस बनते हैं, ट्रिग्नोमेट्री में तो काम बहुत ज्यादा पड़ता है और ज्योमेट्री में भी काम पड़ता है। तो ये ट्रिपलेट्स हमें याद होने चाहिए बाय टिप्स, ठीक है। जब हम तैयारी कर रहे हैं उससे पहले ही हम ये ट्रिपलेट्स याद करके रखें जिससे ये क्वेश्चन आए तो आप कर पाओ। ऐसे तीन चार पाँच होता है, पाँच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, ये सारे ट्रिपलेट्स हैं जो आप तीन चार बार कम से कम रीड करो, इस टेबल को अपने पास संभाल के रखो, इनका काम पड़ेगा। ये मैंने कुछ ट्रिपलेट्स लिखे हैं, इसमें आप बहुत ज़्यादा ट्रिपलेट्स को ऐड भी कर सकते हो और भी ज़्यादा पूछे जा सकते हैं एग्जाम में। जैसे ये तो सिंपल ट्रिपलेट्स हो गए, अब आप क्या कर सकते हो, जैसे इसमें बना भी सकते हो। जैसे मेरे पास तीन चार पाँच है ट्रिपलेट, अब एक ट्रिपलेट में किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई या डिवाइड करोगे वो भी ट्रिपलेट होगा। जैसे मान लो मैंने इसमें दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ जाएगा मेरे पास छः आठ दस, ये भी क्या है एक ट्रिपलेट होता है। इसमें तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा मेरे पास नौ बारह पंद्रह, ये भी एक ट्रिपलेट है, तो ये भी पता होना चाहिए। ऐसे कई बार इसमें हाफ कर देते हैं, वन बाई टू कर दिया, तो आप कहोगे सर ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, ये टू हो जाएगा, ये टू पॉइंट फाइव, ये भी एक ट्रिपलेट बना रहे हैं। तो ये सारे ट्रिपलेट्स आपको पता होना चाहिए। अगर ये बेसिक ट्रिपलेट याद होंगे तो बाकी ड्राइव ट्रिपलेट्स आप अपने आप निकाल लोगे। उसमें क्या होता है, ड्राइव ट्रिपलेट्स निकालने के लिए कुछ नहीं करना, इन तीनों में जैसे नौ बारह पंद्रह दिख गया कहीं, इनमें कॉमन फैक्टर क्या आ जाएगा, एच सी एफ को कॉमन ले लिया, आप कहोगे तीन बाहर आ जाएगा कॉमन, आप कहोगे यहाँ पे बचेगा तीन चार पाँच, तीन चार पाँच आपको पता है ट्रिपलेट बना रहा है, तो आप पहचान जाओगे यहाँ पे बीच में एक एंगल नाइन्टी डिग्री का होगा या कुछ भी और चीज, ठीक है। तो ये कॉमन लेके आप एच सी एफ निकाल के ट्रिपलेट्स फाइंड आउट भी कर सकते हो अगर ड्राइव ट्रिपलेट्स हैं इनके। तो मेन बेसिक ट्रिपलेट्स याद होनी चाहिए, इनकी ट्रिक भी होती है वो भी साथ के साथ आपको बता देता हूँ ट्रिक्स क्या होगी हमारे पास, ठीक है। टेबल्स कैसे याद करना बता चुका हूँ। मान लो हमारे पास कोई भी एक नंबर है एन, ठीक है, अगर वो ओड है, से मैंने कहा तीन, मुझे इसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स बताने हैं, तो इस नंबर को हम क्या रखते हैं, ये मैं मानता हूँ ये मेरे पास क्या होगा, सबसे छोटा ट्रिपलेट होगा, ठीक है। तीन वैल्यूज है ना यहाँ पे, ये मेरे पास सी होगा, ये मेरे पास ए होगा, ये मेरे पास बी होगा। तो मैंने कहा ये बी या ए में से एक चीज होगी ये तीन, तो आप कहोगे अगर ये ओड है तो एन डिवाइडेड बाई टू का होल एन स्क्वायर करोगे आप पूरा का पूरा और इसमें plus minus one divided by two करोगे तो आपको ट्रिपलेट्स मिल जाएंगे। जैसे मैंने कहा यहाँ पे अगर ये तीन है, तीन का स्क्वायर नौ होता है, नौ plus minus one divided by two triplet देंगे। प्लस करूंगा तो दस भाग दो आएगा, ये आएगा पाँच, और माइनस करूंगा तो मेरे पास नौ माइनस एक आठ भाग दो, ये आ जाएगा चार। तो इन तीन, चार और पाँच ट्रिपलेट बनाएंगे। ऐसे एक और एग्जाम्पल लेता हूँ, अगर मेरे पास यहाँ पे क्या हो जाए, एन की वैल्यू कुछ और रख लो, ओड की बात कर रहा हूँ, जैसे मैंने रखा एन को सेवन, अगर एन मेरा सेवन आ गया तो किसके साथ ट्रिपलेट बनाएगा, आप कहोगे सर एन स्क्वायर करूंगा मैं तो मेरे पास सेवन का square forty nine plus minus one divided by two करूंगा तो एक पचास होगा, एक मेरे पास चौबीस होगा, पचास भाग दो बचेगा एक, एक चौबीस भाग दो बचेगा, अड़तालीस भाग दो बचेगा सॉरी, और वैल्यू कितनी आ जाएगी पच्चीस, और ये यहाँ पे करोगे तो चौबीस। तो यहाँ पे हमारे पास ट्रिपलेट बनेगा किसका, एन के साथ जो ट्रिपलेट बनाएंगे वो होंगे चौबीस और पच्चीस, सबसे छोटी साइड एन रह जाएगी, फिर ये चौबीस हो जाएगी, ये पच्चीस हो जाएगी। तो इस तरह से आप ड्राइव कर सकते हो ट्रिपलेट। ऐसी ट्रिक होती है अगर इवन हो हमारे पास नंबर, जैसे एन की वैल्यू मुझे ले लिया फोर, मुझे इसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स बताने क्या आएंगे, तो आप क्या करते हो, आप करते हो एन बाई टू का whole square plus minus one. तो आप कहते हैं कि चार का अगर चार के करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स बता दें तो चार भाग दो का whole square plus minus one, तो ये हो जाएगा दो का स्क्वायर चार प्लस माइनस वन आएगा, तो ट्रिपलेट्स क्या होंगे मेरे पास तीन और पाँच। ऐसे ही एन की वैल्यू मैं क्या रख दूं, एन की वैल्यू मैंने रख दी बारह, इसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स निकालने हैं, तो आप कहोगे सर ये हो जाएगा एन बाई टू बारह भाग दो का whole square plus minus one, तो छः का whole square plus minus one मतलब सैंतीस और एक पैंतीस, इसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स ही होंगे। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि किसके करस्पॉन्डिंग ट्रिपलेट्स कैसे निकालना है। अगर आप देखोगे दो, आपको यहाँ पे दो का गैप दिखे तो इसके करस्पॉन्डिंग आप इसकी मिडल वैल्यू निकालो। अगर आपको कहीं ये दो वैल्यू दिख जाए और ट्रिपलेट्स हैं, इसका थर्ड पार्ट बताना है आपको, तो आप देखोगे इनके मिडल वैल्यू कितनी होगी मेरे पास छत्तीस, वो किसका स्क्वायर है छः का, तो छः के करस्पॉन्डिंग ये ट्रिपलेट गए होंगे। तो ये थोड़ा थोड़ा सा बेसिक बेसिक चीज़ें ये कैलकुलेशन की आपको पता होना चाहिए कैसे फाइंड करना है, ये ट्रिपलेट्स कौन कौन से होते हैं, कैलकुलेशन कहाँ तक याद रखें, ये वो याद करने वाली चीज़ें जो है वो मैंने बताई आपको, ठीक है। अब सवाल ये होता है कि दिन में कितना टाइम स्पेंड करें कैलकुलेशन Speed को इंप्रूव करने के लिए। देखो पहले तो आपको लॉजिक्स हैं वो तो पूरा कोर्स आपको पढ़ना ही पड़ेगा टीचर से, जिससे कि आपको सारे लॉजिक क्लियर हो। उसके बाद टेबल्स वगैरह आप याद करते रहो। प्रैक्टिस कैसे करनी है, आप दिन में डेली का पंद्रह मिनट डिवोट करो दो से तीन महीने तक, दो महीने में ही आपको इतना रिजल्ट दिख जाएगा अपनी कैलकुलेशन Speed में। आप कहोगे यार मैं तो बहुत फास्ट कैलकुलेशन कर रहा हूँ, मुझे कोई दिक्कत ही नहीं आ रही, कैसा भी मुश्किल कैलकुलेशन क्वेश्चन दे दे मजा आ जाता है कैलकुलेशन करने में। दिन का रोज का पंद्रह मिनट दो, जब आपको लगे कि हाँ आप कंफर्टेबल हो, सुबह करना चाहो सुबह करो, दिन में करना चाहो दिन में करो, लेकिन दिन का पंद्रह मिनट दो महीने तक दे दो, बस एक बार देना है आपको। आगे धीरे धीरे अगर आपने एक बार अच्छी कर ली तो वो आपके साथ देगी, थोड़ा सा रिविजन के बाद आपका वो हमेशा कैलकुलेशन साथ देती रहेगी, ठीक है। तो रूटीन बनाओ अपना कैलकुलेशन का, दिन का पंद्रह मिनट दो बेसिक कैलकुलेशन के लिए, जो चीज़ें मैंने बताई उससे आपकी कैलकुलेशन इंप्रूव होगी, ठीक है। जो टेबल्स वगैरह हैं वो याद रखो। अब उसमें कैसे कैसे कैलकुलेशन करनी है, जैसे रैंडम नंबर की कैलकुलेशन कर सकते हो। मैंने कहा जैसे आपको कहा कि ग्यारह से लेकर इक्कीस तक के टेबल, बाईस तक के टेबल याद कर लो, इक्कीस नहीं है उसमें, तो आप रैंडम नंबर ले लिया मैंने एक, यहाँ पे एक नंबर ले लिया एक्सेल शीट में, ठीक है। मान लो मुझे क्या करना है, चौदह को मल्टीप्लाई करना है इससे, चौदह का टेबल याद नहीं है, सात सौ एक से करना है, तो आप क्या करोगे, इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको टेबल धीरे धीरे याद होने लग जाएंगे। चौदह को पाँच सौ चौवन से मल्टीप्लाई करके देख लो, चौदह को टू एट्टी नाइन से मल्टीप्लाई करके देख लो। डिफिकल्ट कैलकुलेशन धीरे धीरे करोगे आप तो एग्जाम में जब कैलकुलेशन आएगी आप डरोगे नहीं कम से कम। सबसे ज्यादा डर क्या होता है, हम डर की वजह से कैलकुलेशन में पीछे रह जाते हैं, क्योंकि हम लगता है हम कर ही नहीं पाएंगे टाइमली, राइट। तो धीरे धीरे प्रैक्टिस करो, अलग अलग नंबर, टू डिजिट नंबर से थ्री डिजिट नंबर की बेसिक मल्टीप्लीकेशन कर सकते हो। फिर उनका जैसे ये आंसर्स हैं, फिर आंसर से मैच कर सकते हो। एक्सेल में आप इस तरह की फाइल क्रिएट कर सकते हो अपने पास, ठीक है। एक बार बना लिया बैठ के एक दिन में और आप चेक कर सकते हो। बाकी मैंने भी इसमें से चेक कर सकते हो, स्टार्टिंग में आप प्रोफाइल चेक कर रहे हो तो कैलकुलेशन। ऐसे टू डिजिट मल्टीप्लीकेशन अलग अलग नंबर्स की धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहो कैसे करनी है, ठीक है। तो स्पीड बढ़ेगी धीरे धीरे। ब्रेक करके नंबर को कैलकुलेशन की हैबिट बनाओ। जैसे मान लो मुझे बयालीस को मल्टीप्लाई करना है किससे, चौंतीस से। अब इसे मैं ब्रेक करके भी कर सकता हूँ, मुझे पता है अगर आपको चौदह का टेबल याद है तो चौदह इंटू तीन है, राइट। तो फोर्टीन को अलग कर दूंगा, तीन को इसमें मल्टीप्लाई करना कितना आसान है, चौंतीस इंटू तीन करूंगा तो मेरे पास एक सौ दो आ जाएगा। अब एक सौ दो को चौदह से मल्टीप्लाई करना आसान है, चौदह इंटू दो मेरे पास अट्ठाईस हो जाएगा वैल्यू, और यहाँ पे चौदह एकम चौदह हो गया, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, बेसिक कैलकुलेशन की मल्टीप्लिकेशन इस तरह की जो वैल्यूज होंगी इन्हें आपस में एक एक करके मल्टीप्लाई करके देखो, धीरे धीरे आपकी प्रैक्टिस इंप्रूव हो जाएगी। फिर उनके आंसर से मैच करो कि आप कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे, ठीक है। डिवीजन स्टार्ट करो, टू डिजिट का अप्रोक्सीमेट से डिवीजन करके देखो, बेसिक डिवीजन करके देखो आप कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। तो ये छोटी छोटे प्रैक्टिस सेट हैं जो आपको मदद करेगा स्पीड करने में। सब्ट्रैक्शन की जनरली हम छोड़ देते हैं हैबिट, तो सब्ट्रैक्शन की प्रैक्टिस करो कि क्या क्या वैल्यू आएंगी सब्ट्रैक्ट करने के बाद, राइट। जैसे मान लो सिक्स जीरो सिक्स फाइव को सब्ट्रैक्ट करना है, इसमें से क्या वैल्यू आएगी, one nine nine eight one nine eight eight को सब्ट्रैक्ट करना है, इसमें से क्या वैल्यू आएगी। तो जैसे जैसे आप सब्ट्रैक्ट करते रहोगे धीरे धीरे आपकी हैबिट बनी रहेगी। हैबिट बनानी जरूरी है क्योंकि एग्जाम में कम काम पड़ेगा, थोड़ी सी हैबिट होगी एग्जाम में स्पीड बढ़ जाएगी। बाकी अपनी तैयारी तो आप पूरी कर ही रहे हो तो वो करते रहो। ऐसे अगर डी आई के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं तो डी आई के क्वेश्चंस में प्रैक्टिस करते रहो। देखो एक बार आपने कोर्स पूरा कर लिया, थोड़ी कैलकुलेशन की स्पीड इंप्रूव कर लिया आपने, तो उसके बाद आपको बेसिक से बार बार जाने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे, एग्जाम में जा रहे हो, प्रीवियस ईयर के पेपर सोल्व करोगे, वहां पे भी जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज्यादा आपकी कैलकुलेशन स्पीड तो इंप्रूव हो रही होगी। उतनी बार तो क्वेश्चन सोल्व कर रहे हो, जितनी बार क्वेश्चन लॉजिक क्लियर हो रहे हैं आपके, जितने ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे वहां पे मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन, ये सारी चीजें भी आपके साथ के साथ होती रहेंगी। तो मैक्सिमम टारगेट होना चाहिए अपना कोर्स कवर होने के बाद बेसिक कैलकुलेशन सीख ली जो मैंने बताया आपको, उसके बाद मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, मैक्सिमम मॉक्स देना है, ठीक है। उससे एग्जाम बेस्ड, एग्जाम में कैसे कम टाइम में क्वेश्चन को सोचना, वो चीजें दिमाग में आएगी, दिमाग के अंदर एक फ्लो बनेगी। तो पहले अपने बेसिक कैलकुलेशन सुधारी, साथ के साथ सारे कंसेप्ट क्लियर करें, एक सीक्वेंस में चलो, ठीक है, कोई शॉर्टकट नहीं है सक्सेस का, ठीक। तो सबसे पहले बेसिक कैलकुलेशन सुधारी, उसके बाद अपने मॉक्स ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स कंप्लीट करा, सारे लॉजिक क्लियर करे, हर टाइप को कवर करा, उसके बाद मॉक्स देते रहो, अपने आप कैलकुलेशन अच्छी इतनी हो जाएगी, आपको एग्जाम में दिक्कत आएगी नहीं कैसे भी।
ठीक है। बाकी SSC exams के प्रीवियस ईयर के पेपर्स, एक्सपेक्टेड पेपर्स मैं आपको सोल्व कराता रहता हूँ, लाइव क्लास में होते हैं, ठीक है। उसमें आपको टाइमर भी दिया जाता है क्वेश्चन के साथ, जितना टाइम मिलना चाहिए। तो अगर आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है तो वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो मेरे साथ। unacademy पे फ्री क्लासेस होती हैं हफ्ते में तीन दिन, हर ट्यूसडे, वेडनेसडे और सैटरडे को क्लास होती है unacademy पे, जिसे आप देख सकते हो और उससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। अभी इस सैटरडे को एम टी एस का एक प्रीवियस ईयर का पेपर हम सोल्व करेंगे, तो वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो उसमें कम टाइम में कैसे सोल्व करना, एग्जाम की बेस्ट अप्रोच क्या होती है क्वेश्चंस की, वो चीज़ें आपको क्लियर होती रहेंगी। तो प्रैक्टिस सेशन में ये मतलब मिल जाता है कि अगर आप बहुत लंबे तरीके से किसी क्वेश्चन को कर रहे हो तो छोटा तरीके से कैसे करना है वो आपको वहाँ पर सीख, सीखने को मिलेगा, ठीक। मेरी सौ से ज़्यादा फ्री क्लास हैं, प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस करनी है तो unacademy में मुझे फॉलो करके आप देख सकते हो। बाकी किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी unacademy से करना चाहते हो तो मेरा रेफरल कोड है आर बी टेन, इसे यूज करो, सभी प्लान पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। unacademy पे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको पता पढ़ा रही है, सारे के सारे टीचर्स के सारे के सारे कोर्सेज एक ही SSC subscription अगर आप लेते हो तो उसमें मिल जाते हैं। तो आप अगर इन सबसे पढ़ना चाहते हो, आपको लगता है कि तैयारी में कमी है और बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में सारी चीज़ें कवर करनी है बिल्कुल आपको बेसिक से, तो सभी सब्जेक्ट्स की कोचिंग आप एक ही प्लान में SSC exams का सब्सक्रिप्शन लोगे तो मिल जाएगा, तो वो आप कर सकते हो। हर वेडनेसडे नए बैचेस आते हैं, हर संडे को unacademy पे कॉम्बैट कराई जाती है, उसके लिए भी unlock code R B ten use करोगे तो ये कॉम्बैट वगैरह आप दे पाओगे। अगर इसमें अच्छी रैंक लेके आते हो तो सब्सक्रिप्शन जो भी होगा उस पर आपको जो भी डिस्काउंट चल रहा होगा उस हिसाब से स्कॉलरशिप मिल जाती है। जैसे मान लो एक से तीन के अंदर रैंक आ गई तो एक साल के सब्सक्रिप्शन पे आपको फ्री में मिल जाएगा, चार से दस है तो पचहत्तर परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये है ये सब्सक्रिप्शन के लिए, बाकी फ्री टेस्ट होता है तो उससे भी हेल्प में मिलती है, ठीक। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। I hope this video is useful to you. आपसे यही बता लेता हूँ। Bye bye, take care and जय हिंद।